और उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर Akhilesh Yadav लगातार प्रचार में जुटे हैं। उनके साथ आरएलडी चीफ जयंत चौधरी भी चुनावी प्रचार में नजर आ रहे हैं। और अब एक बार फिर से दोनों नेताओं ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें Akhilesh Yadav ने एक बार फिर से कहा कि बीजेपी के पास कोई मॉडल नहीं है, वो सिर्फ समाजवादी पार्टी के मॉडल पर ही वाहवाही लूट रही है। अखिलेश ने कहा है कि इस बार बुल और बुलडोजर का उत्तर प्रदेश में कोई पता नहीं लगेगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जी को भारतीय जनता पार्टी ने पैदल कर दिया है। किसी ने नहीं देखा कि दिल्ली वाले चार पहिया गाड़ी में जा रहे थे और इन्हें पैदल चलाया गया। इस बार बाबा मुख्यमंत्री नहीं बनने जा रहे। हम दो नौजवान वो हैं जिन्हें विरासत में किसानों की लड़ाई मिली है। उन्हें दुख इस बात का है कि हम दोनों मिलकर उनका सुपड़ा साफ कर देंगे। Akhilesh Yadav ने आगे कहा कि बुलंदशहर की घटना पूरे उत्तर प्रदेश की चिंतित करने वाली घटना है और ऐसे में भाजपा बार बार कह रही है कि कानून व्यवस्था सबसे आगे है। आपके जिले में जो घटना हुई वो हाथरस की याद दिला रही है। बुलंदशहर के अपराधी अभी भी घूम रहे हैं। सीएम योगी के गर्मी उतारने वाले बयान पर भी Akhilesh Yadav बयानबाजी करते नजर आए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री की भाषा बदली है, पता नहीं क्यों बदल रही है। पहले चरण में जो लोगों ने हवा चलाई है, मुख्यमंत्री को समझ नहीं आ रहा। मुख्यमंत्री कंप्रेसर हैं क्या जो ठंडा कर देंगे? ये लोग कह रहे हैं गर्मी उतार देंगे, हमें गर्मी नहीं भर्ती खोलेंगे। नोएडा में भाजपा प्रत्याशी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह का प्रचार करने पहुँचे सांसद मनोज तिवारी को विरोध का सामना करना पड़ा है। मनोज तिवारी का विरोध कर रहे लोगों ने न सिर्फ उनके खिलाफ नारेबाजी की, बल्कि उनको जूता तक दिखाया गया। उनके विरोध का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। वीडियो सेक्टर सत्रह की झुग्गियों का बताया जा रहा है। इसमें Akhilesh Yadav जिंदाबाद का नारा लगाते हुए लोग उन्हें वापस जाने के लिए कह रहे हैं। इसी बीच एक वोटर पहले नारे लगाता है और फिर जूता दिखाकर विरोध करता है। आपको बता दें कि सांसद मनोज तिवारी नोएडा से चुनावी मैदान में उतरे पंकज सिंह का प्रचार करने पहुँचे थे। इस दौरान उन्हें विरोध का सामना करना पड़ा। वीडियो में एक महिला भी मनोज तिवारी का विरोध करती नजर आ रही है। वीडियो में नजर आ रहा है कि मनोज तिवारी के प्रचार के दौरान एक भी महिला Akhilesh Yadav का नारा लगाते हुए वहाँ से चली जाती है। ये वीडियो नोएडा के सेक्टर सत्रह के स्थित झोपड़ी झोपड़ी का है, जहाँ पर मनोज तिवारी पहुँचे थे और मनोज तिवारी भाजपा प्रत्याशी के लिए डोर टू डोर कैंपेन करने पहुँचे थे। साथ ही आपको बता दें, इसकी शुरुआत शाम को सेक्टर सत्रह झुग्गी झोपड़ी से हुई थी। यहीं उनका विरोध हो गया और विरोध के बावजूद मनोज तिवारी ने श्रीमक कुंज सेक्टर सड़सठ, सेक्टर इकहत्तर, सेक्टर बयासी में डोर टू डोर कैंपेन चलाकर लोगों से पंकज सिंह को भारी बहुमत से जुटाने की अपील की है।
केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बुधवार को राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया है कि उन्होंने भाजपा सांसद हेमा मालिनी का अनादर कर महिलाओं का अपमान किया है। मथुरा में मंगलवार को एक रैली को संबोधित करते हुए जयंत चौधरी ने आरोप लगाया था कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में उनके उम्मीदवारों में से एक को तोड़ने की कोशिश कर रही है। उन्होंने ज़िले से लोकसभा सांसद मालिनी का भी हवाला दिया। जयंत चौधरी ने रैली में कहा कि उन्होंने यहाँ पर योगेश हमारी पार्टी में शामिल हो जाओ और हम आपको हेमा मालिनी बना देंगे। और मुझे नहीं पता कि वो मेरे लिए भी किस तरह की बातें कह रहे हैं। उनसे हमें कोई प्यार या स्नेह नहीं है। मैं कहना चाहता हूँ कि आपको क्या मिलेगा मुझे खुश करके। मैं हेमा मालिनी नहीं बनना चाहता। इसी दौरान हेमा मालिनी ने अभी तक रालोद प्रमुख की टिप्पणी का जवाब नहीं दिया है। हालाँकि भाजपा नेता अनुराग ठाकुर ने जयंत चौधरी की आलोचना की और कहा कि उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। ठाकुर ने दरअसल एक ट्वीट किया है और ट्वीट के ज़रिए उन्होंने जयंत को पर निशाना साधा और लिखा कि जयंत जी, हेमा मालिनी जी देश की एक बेहतरीन राजनेता और अभिनेत्री हैं। भारतीय महिला सशक्तिकरण की प्रतीक हैं। उन पर तंज कस के और कटाक्ष करके आप उन पर अनगिनत महिलाओं का अपमान कर रहे हैं, जो अपनी पहचान बनाने के लिए प्रयासरत हैं। अनुराग ठाकुर ने आगे लिखा कि जयंत जी, आपको हेमा मालिनी बनने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। जनता ने आपको नकार कर हेमा जी को चुना और उनकी काबिलियत पर, उनसे जुड़ाव पर, उनके काम पर उन्हें चुना गया है। जयंत, आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। और पहले बीजेपी के साथ सीटों के लिए संघर्ष और अब टिकटों को लेकर बंटवारे पर अब निषाद पार्टी के भीतर संग्राम मच गया है। बीते दिनों गोरखपुर में निषाद पार्टी के दफ्तर के बाहर भीतर दोनों जगह ही जमकर हंगामा हुआ। निषाद पार्टी के मुखिया डॉक्टर संजय निषाद ने कल शाम को अपने छह उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की और कई सीटों पर उम्मीदवारों के नाम दिखाकर पार्टी के भीतर बवाल शुरू हो गया। आपको बता दें कि सबसे पहले निषाद बहुल्य गोरखपुर ग्रामीण सीट पर ही हंगामा खड़ा हो गया है, जहाँ पार्टी के कार्यकर्ता की उस मांग थी कि उस सीट से संजय निषाद के बेटे सरवन निषाद को टिकट मिले। पार्टी ने यही वादा भी किया था, लेकिन नई लिस्ट में गोरखपुर ग्रामीण ग्रामीण से सरवन निषाद का नाम नहीं था। इसके बाद कार्यकर्ता हंगामा करने लगे। महिला कार्यकर्ताओं ने सीधी धमकी दी कि अगर सरवन निषाद को गोरखपुर ग्रामीण से उम्मीदवार नहीं बनाया गया तो उनका वोट निषाद पार्टी को नहीं मिलेगा। छोटी सी पार्टी चुनाव के बीच बड़ी मुसीबत बन चुकी है। ऐसे में सरवन निषाद को गोरखपुर ग्रामीण के बदले चौरी चौरा सीट से चुनाव में उतारा जा रहा है। उधर आपको बता दें कि चौरी चौरा सीट से टिकट की उम्मीद लगाए नेताजी के लोग भी भड़क उठे हैं। ईश्वर चंद जायसवाल के समर्थकों ने संजय निषाद और उनके बेटे श्रवण निषाद का पुतला फूंककर अपना गुस्सा ज़ाहिर किया।